Hello everyone, welcome to P K TECH CLASSES। तो दोस्तों इस वीडियो हम लोग देखेंगे Reality of Job Finding। ठीक है, तो Reality of Job Finding क्या होती है? जो नॉर्मल लोग सोचते हैं कि what I thought would land me a job, आपको सिर्फ सीवी बना लेने से जॉब मिल जाएगा, तो ऐसा नहीं है। ठीक है, रियलिटी क्या होती है, जॉब कैसे मिलती है आपको, इसमें आपका नेटवर्क कैसा है। ठीक, नेटवर्क मतलब आपके दोस्त, आपने पहले जिन लोगों के साथ काम किया है और उनके साथ बिहेवियर कैसा है, या आप अदर किसी लोगों के साथ कंपनी के साथ में, अदर कंपनी के लोगों के साथ में जॉइंटली काम कर रहे हैं तो आपका उनके प्रति बिहेवियर आपका कैसा है, तो आपका नेटवर्क पर डिपेंड करता है मैक्सिमम पार्ट जॉब कैसे मिलेगी। फिर आपका सीवी, सीवी इतना पार्ट इसमें, फिर पास्ट एक्सपीरियंस भी इसमें क्या है आपका रोल निभाता है, और रेफरेंसेस उसका भी एक रोल होता है। ठीक है, तो जॉब आपको तभी मिलती है जब ये सारी चीज़ें हैं। दोस्तों ये चीज़ें सिर्फ बता रहा हूँ मैं प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए, जो प्राइवेट सेक्टर में जॉब करना चाहते हैं। ठीक है, गवर्नमेंट में तो आपको वैकेंसी आएंगी तभी आप अप्लाई करेंगे और अपनी क्वालिफिकेशन के हिसाब से एग्ज़ाम दे के, इंटरव्यू दे के आप सिलेक्शन पाएंगे उसमें। ठीक है, उसमें ये चीज़ें कोई मायने नहीं रखती हैं, आपका नेटवर्क कैसा है, रेफरेंस कैसा है या सीवी कैसा है, ये चीज़ें मायने उसमें नहीं रखती गवर्नमेंट जॉब में। लेकिन Private Job में ये सारी चीज़ें मायने रखती हैं कि आपका नेटवर्क सबसे पहले अच्छा होना चाहिए, रेफरेंस होना चाहिए आपका, ठीक है, और पास्ट एक्सपीरियंस तो मायने रखता ही रखता है, ठीक, और सीवी भी। और यदि आप सोचेंगे कि आपने कहीं पे किसी भी वेबसाइट के थ्रू या ईमेल के थ्रू या एचआर को सिर्फ अपना सीवी मेल कर दिया और आप वेट कर रहे हो कि आपको जॉब मिल जाएगी या कोई रिस्पॉन्स आएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। ठीक, तो सबसे पहले आप फोकस करिए किस पे, अपने नेटवर्क पे, कि आपका नेटवर्क अच्छा हो। ठीक है, नेटवर्क से रिलेटेड मैंने आपको बताया नेटवर्क का मतलब क्या है कि आपके जिन लोगों के साथ आपने काम किया है, ठीक, आपके सीनियर जूनियर कोई भी हो, उन लोगों से आप बना के रखिए ताकि आपका नेटवर्क अच्छा रहे। यदि वो कहीं जाते हैं, ठीक है, या उनकी जानकारी में कोई जॉब आती है तो वो आपको रेफ़र कर सकें। ठीक, फिर है रेफरेंस। रेफरेंस जैसे आप किसी ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी में जाना चाहते हैं, ठीक है, तो आपका उस कंपनी में कोई हो तो आपके लिए एक बेनिफिट है। ठीक, और पास्ट एक्सपीरियंस तो बेनिफिट, बेनिफिट होता ही है और रिज्यूम भी बेनिफिट होता है। लेकिन इन सब चीज़ों के लिए आपका ज़रूरी है नेटवर्क का होना। नेटवर्क होगा तभी आप यहाँ तक पहुँच सकते हैं। ठीक है, नेटवर्क नहीं होगा तो आपको पता ही नहीं चलेगा जॉब कहाँ पे आई है वैकेंसी और वो कब फिल हो गई। ठीक, तो सबसे पहले अपने नेटवर्क का फोकस करिए, तभी आपको जॉब मिल सकती है।
ठीक है, तो ये थी Reality of Job Finding. तो I hope वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो लाइक करिए और शेयर ज़रूर करिए। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए PKR TECH CLASSES को। Thank you for watching, have a great day.